किसान की चिंता सुनने वाला कौन है भाई? ये तो सरकार सुने, ऊपरला मालिक सुने। सरकार भी किसान का गैल सर भाई मालिक भी गैल हो रहा है।
ये तस्वीरें हैं charkhi dadri की नई अनाज मंडी की, जहां पर किसान अपनी फसलों को बचाने का प्रयत्न कर रहे हैं। अचानक से बारिश आने की वजह से कई किसानों की फसलें आज बारिश में भीग चुकी हैं। नमस्कार, charkhi dadri news channel में सभी दर्शकों का स्वागत है। charkhi dadri की नई अनाज मंडी में फसलों को लेकर किसान पहुंच रहे हैं, लेकिन अचानक से आने वाली बारिश ने किसानों को संभलने का भी मौका नहीं दिया। किसान काफी मेहनत से, कड़ी मेहनत करके फसलें तैयार करते हैं, लेकिन जब तक उनकी फसल नहीं बिक जाती तब तक किसानों की फसलों को सुरक्षित नहीं समझना चाहिए। कुछ किसान हमारे साथ मौजूद है, उन किसानों से बात करने वाले हैं, क्योंकि किसान काफी मेहनत से यहाँ सरसों सुखा रहे थे, सरसों में नमी थी, लेकिन अचानक से आने वाली बारिश ने काम बिगाड़ दिया है। नमस्कार जी, आपका नाम जी,
नमस्कार जी, नमस्कार। मेरा नाम राम प्रकाश, सेड़ी सनसनवाल से।
कहाँ से? अच्छा, पिछले कितने दिनों से आपकी जो फसल है वो मंडी में है?
मैं 3 दिन से सुखा रहा जी, गिल्ली है।
अच्छा, नमी होने की वजह से।
हाँ, और मौसम रोज खोल दिया, हर रोज ढक दिया, हर आज भीज गया, आज सारी भीज गई, बारिश आ गई, इकट्ठे करने लगे थे, मींह आ गया।
जी। तस्वीर आप देख सकते हैं, किसान सरसों को ढकने का प्रयत्न कर रहे हैं। charkhi dadri की नई अनाज मंडी में किसान सरसों लेकर पहुंच रहे हैं, लेकिन सरसों में नमी होने के चलते किसानों को सरसों सुखानी पड़ रही है। लेकिन आज अचानक से आने वाली बारिश के चलते किसानों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। जिस फसल को तैयार होने में काफी महीने लगे थे और जिसे मंडी में लाया गया था, वो सरसों अचानक से भीग रही है। ये तस्वीरें हैं charkhi dadri की नई अनाज मंडी की, जहां पर किसान अपनी फसलों को बचाने का प्रयत्न कर रहे हैं। अचानक से बारिश आने की वजह से कई किसानों की फसलें आज बारिश में भीग चुकी हैं।
किसान की चिंता सुनने वाला कौन है भाई? के तो सरकार सुने, क्या ऊपरला मालिक सुने। ये सरकार भी किसान का गैल सर भाई मालिक भी गैल हो रहा है। हाँ,
देखिए, पूरे भारत देश का पेट भरने वाले अन्नदाता की सरकार को आवाज़ जरूर सुननी चाहिए, क्योंकि किसानों की फसलें सुरक्षित नहीं हैं। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि जब फसल खेत में होती है तब मौसम के खराब होने की किसानों को चिंता रहती है कि कहीं ओलावृष्टि ना आ जाए, कहीं बेसहारा पशु खेतों में नुकसान ना कर दे।
हमारा पशु
लेकिन दिन रात जागने के बाद जब फसल मंडी में पहुंचती है वह भी सुरक्षित नहीं है। अगर आप पीछे तस्वीरें देख रहे होंगे, किसानों ने पूरा प्रयत्न किया अपनी फसल को बचाने का, पूरी कोशिश की कि उनकी फसल न भीगे, लेकिन मौसम के आगे किसानों की एक ना चली और देखते देखते पूरी मेहनत से तैयार करके लाई गई फसल आज बारिश में भीग गई। ऐसा होने से किसानों को काफ़ी ज़्यादा नुकसान भी होता है।
मेरा नाम ओम प्रकाश है जी, आड़ती हूँ जी मैं। मेरी दुकान पर पिछले 3 दिन से माल आ रहा है, लेकिन सूखने की वजह से, मतलब नमी की वजह से माल बिक नहीं पा रहा है। ना तो सरकार खरीद रही है नमी की वजह से और ना ही कोई व्यापारी खरीद रहा है।
नमी ज़्यादा है, ज़मींदार अपनी मेहनत कर रहा है लेकिन फिर भी नहीं बिक पा रही है। और आज बरसात का मौसम होने के कारण ज़मींदार सुबह से ही अपने लगे हुए हैं, फिर भी बरसात ने पूरा फसल को भिगो दिया है।
आप भी किसान के साथ लगे हुए थे सरसों को इकट्ठी करवाने में,
मेहनत तो हम भी कर रहे हैं ज़मींदार का साथ में कि ज़मींदार को कुछ फ़ायदा हो जाए, लेकिन मौसम के आगे क्या कर सकते हैं, कुछ नहीं कर सकते।
और जैसा कि आप तस्वीरें देख सकते हैं, ये भी किसान के साथ लगे हुए थे ताकि किसान की फसल पानी में न भीगे, लेकिन उसके बावजूद भी फसल भीग जाती है। अच्छा, एक बात बताइए, अगर इस तरह से किसानों की फसलें भीगती रही तो किसानों को कितना नुकसान होता है?
किसान को लगभग मान लो 40 से 50% नुकसान हो जाएगा ऐसे तो, और फसल भी आगे नहीं बिकेगी क्योंकि माल की जो क्वालिटी है वो ख़राब हो जाती है बरसात से, और माल की क्वालिटी अच्छी ना होने के कारण उसके भाव भी अच्छे नहीं लग पाते।
अच्छा, एक और बात बताइए, अगर मंडी में बात की जाए तो अगर और किसान भी तो यहाँ आने वाले हैं, मंडी में क्या प्रबंध किए गए हैं ताकि किसानों की फसलों को बर्बाद होने से बचाया जा सके?
नहीं, मंडी में तो शेड है, लेकिन शेड के अंदर फसल को सुखाया नहीं जा सकता और मौसम के आगे तो कुछ कर भी नहीं सकता है कोई। उसमें मंडी की या किसी की कोई गलती नहीं है।
कुछ और लोग भी यहाँ पे मौजूद हैं। नमस्कार जी, आप भी किसान हैं?
नमस्कार जी। हाँ जी, किसान है, सब कुछ सरकार नहीं है जी। भगवान भी मतलब गिर लगा हुआ है, सरकार भी गिर लगी हुई है, सब कुछ बर्बाद हो रहा है जी।
जी। तस्वीरें में आप देख सकते हैं charkhi dadri की नई अनाज मंडी में हम मौजूद हैं और यहाँ पर किसान पिछले 2-3 दिन से अपनी सरसों सुखा रहे थे क्योंकि सरसों में नमी होने के चलते यहाँ पर व्यापारी सरसों नहीं खरीद रहे थे। ऐसे में अचानक से आने वाली बरसात ने जो 2 दिन में किसान ने लगातार जो मेहनत की थी उस सारी मेहनत को बेकार कर दिया। बरसात ने किसानों की फसलों को बिल्कुल पूरी तरह से भिगा दिया है। Charkhi Dadri news channel के साथ जुड़े रहे, खबरों का सिलसिला जारी रहेगा।